Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, Boxing के रूल्स से रिलेटेड मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आई हूँ। जैसा कि दोस्तों Boxing से रिलेटेड मैं दो वीडियो बना चुकी हूँ, ये तीसरा वीडियो है। जैसा कि मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, सभी टॉपिक क्लियर कर दिए गए हैं एंड प्रीवियस ईयर के हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोज भी बनाए गए हैं एंड चैप्टर वाइज प्रैक्टिस भी कराया गया है और डेली बेसिस पे आपका प्रैक्टिस भी कराया जा रहा है। तो बने रहिए मेरे चैनल पे बेहतरीन तैयारी के लिए। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों क्वेश्चन है कि रिंग के लाल कोने वाली जगह को तकनीकी रूप से क्या कहा जाता है? तो जैसा कि दोस्तों जो हमारा रिंग होता है वह बीस गुणे बीस फीट का होता है, जहाँ पे मुक्केबाजी यानी Boxing कराई जाती है उसको रिंग बोला जाता है। वह बीस गुणे बीस फीट का होता है, यानी कि छः दशमलव दस मीटर गुणे छः दशमलव दस मीटर वर्गाकार होता है। उसमें जो कोने होते हैं, एक तरफ रेड होता है, एक तरफ ब्लू होता है और दो तरफ व्हाइट होता है यानी सफेद। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि रिंग के लाल कोने वाली जगह को तकनीकी रूप से क्या कहा जाता है? तो उसको रेड कॉर्नर पैड बोला जाता है। क्या बोला जाता है? Red corner pad. Next है, लाल व नीले कोने के अलावा जो दो कोने होते हैं वह किस रंग के होते हैं? तो जो दो कोने होते हैं लाल और नीले रंग के अलावा वो सफेद रंग के होते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, दो सफेद रिंग के कोनों को किस तकनीकी नाम से जाना जाता है? तो जो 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 दो सफेद कोने हैं उनको तकनीकी नाम से न्यूट्रल कॉर्नर पैड बोला जाता है। नेक्स्ट है, Boxing प्रतियोगिता के पर्यवेक्षक के बाएं हाथ की ओर कौन सा कोना रहता है? तो कौन होता है? Boxing प्रतियोगिता के जो पर्यवेक्षक होते हैं उनके बाएं हाथ किस कोना की तरफ होता है? तो लाल कोने की तरफ होता है। जैसा कि दोस्तों Boxing का पर्यवेक्षक लाल और सफेद कोनों की तरफ बैठता है, जो पर्यवेक्षक करने वाला होता है, जिसके बाएं हाथ की तरफ लाल कोना और दाएं हाथ की तरफ सफेद कोना होता है, एवं बाएं हाथ पर दूर का कोना सफेद और दाएं हाथ पर दूर का कोना नीला होता है। जैसे Boxing रिंग के रस्सों की मोटाई यानी व्यास कितना होता है? जैसे Boxing में तीन से चार रस्से होते हैं और उसकी मोटाई यानी व्यास चार सेंटीमीटर होता है।
एंड जो रस्से होते हैं वो कॉर्नर से प्रथम रस्सा 40 सेंटीमीटर की ऊंचाई पर और जो तीन रस्से होते हैं वो तीस तीस सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर होता है। जैसे कि प्रथम रस्सा 40 सेंटीमीटर की ऊंचाई पर और दूसरा रस्सा 40 में 30 जोड़ दीजिए यानी चार तीन सात यानी 70 सेंटीमीटर की ऊंचाई पर, तीसरा रस्सा 70 में 30 जोड़ दीजिए तो सात तीन दस सत्तर यानी कि 100 सेंटीमीटर हो जाएगा। चौथा रस्सा 130 सेंटीमीटर, ठीक है। तो पहला 40 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर और सब तीनों तीस तीस सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर होते हैं एक दूसरे के बीच दूरी। नेक्स्ट है, चारों साइड के रस्सों को बराबर अंतर पर रखने के लिए प्रत्येक साइड पर कैनवास का प्रयोग किया जाता है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है कैनवास। उस कैनवास की चौड़ाई क्या होती है? तो उस कैनवास की चौड़ाई होती है 3 से 4 सेंटीमीटर। नेक्स्ट, रिंग पर चढ़ने के लिए कहाँ कहाँ पर सीढ़ियाँ लगी होती हैं? तो रिंग पर चढ़ने के लिए दोस्तों सीढ़ियाँ लगी होती है, तो red corner, blue corner, white corner सभी जगह पर लगी हुई होती है। नेक्स्ट है, Boxing रिंग में बाउट के दौरान अगर खिलाड़ी का शरीर का कोई भी अंग नीचे कैनवास के फ्लोर को छूता है यानी तलवे को छोड़कर, तो उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे बोला जाता है नॉक डाउन। क्या बोला जाता है? Knock down. तो क्वेश्चन इस समय कुछ भी पूछ सकता है दोस्तों, आपको मालूम होना चाहिए। नेक्स्ट, प्रतिद्वंदी के प्रहार से अगर खिलाड़ी रस्सों पर झूल जाए तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहेंगे नॉक डाउन। यानी जब प्रतियोगिता हो रहा है उस समय खिलाड़ी का शरीर कोई भी अंग कैनवास से नहीं छूना चाहिए, फ्लोर से। नेक्स्ट है, कैनवास के फ्लोर से नहीं छूना चाहिए दोस्तों। नेक्स्ट है, प्रतिद्वंदी प्रतिद्वंदी खिलाड़ी के जोर से पंच पड़ने पर खिलाड़ी ना तो जमीन पर गिरे और न ही रस्सों पर लटके, मगर अर्ध बेहोशी की हालत में आ जाए और रेफरी को लगे कि यह आगे नहीं खेल सकता, तो इसे क्या कहते हैं? तो इसे क्या कहेंगे? नॉक डाउन ही बोला जाएगा इसको भी, ठीक है। नेक्स्ट, अगर कोई खिलाड़ी नॉक डाउन की स्थिति में आता है तो विपरीत खिलाड़ी उस वक्त कहाँ खड़ा होता है? तो विपरीत खिलाड़ी उस समय रेफरी द्वारा बताए गए न्यूट्रल कॉर्नर पर खड़ा होगा। कहाँ पे होगा? न्यूट्रल कॉर्नर पर खड़ा होगा। जो चार कॉर्नर होते हैं जिसमें से एक रेड होता है, एक ब्लू होता है, दो व्हाइट होते हैं, तो व्हाइट कॉर्नर को हम न्यूट्रल कॉर्नर बोलते हैं। तो और जो बचा हुआ खिलाड़ी रहेगा, विपरीत वाला खिलाड़ी, अगर किसी खिलाड़ी को नॉक डाउन की स्थिति में आ जाता है, चोट लग जाता है या कहीं छू जाता है, तो उस समय विपरीत खिलाड़ी रेफरी द्वारा बताए गए न्यूट्रल कॉर्नर पर खड़ा रहेगा। नेक्स्ट है, जब कोई खिलाड़ी नॉक डाउन हो जाता है तो रेफरी कितनी गिनती गिनता है? तो रेफरी एक से दस तक गिनती गिनता है जब कोई खिलाड़ी नॉक डाउन हो जाता है।
नेक्स्ट है, नॉकडाउन होने के पश्चात अगर खिलाड़ी तुरंत तैयार हो जाए तो रेफरी पूरे कितने काउंट करता है? तो वह पूरे आठ काउंट करता है। नेक्स्ट है, अगर एक राउंड में अधिक से अधिक कितने आठ काउंट दिए जा सकते हैं? तो तीन। एक राउंड में अधिक से अधिक कितने आठ काउंट दिए जा सकते हैं? तीन। जैसा कि दोस्तों जो Boxing है इसकी खेल अवधि जो है यानी कि बाउट की अवधि जो है वह तीन तीन मिनट के तीन राउंड होती है। पुरुषों के लिए तीन तीन मिनट के तीन राउंड में खेला जाता है और महिलाओं के लिए दो दो मिनट के चार राउंड में खेला जाता है। और प्रत्येक राउंड के बीच ब्रेक जो होता है एक मिनट का होता है। ठीक है, यानी एक बाउट में तीन राउंड होंगे। नेक्स्ट है दोस्तों कि अगर नॉकडाउन खिलाड़ी के रेफरी की दस गिनती तक नहीं उठता है तो उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम कहते हैं नॉक आउट। ठीक है, यदि नॉकडाउन खिलाड़ी रेफरी की दस गिनती तक नहीं उठता है तो उसे हम नॉकडाउन नॉक आउट कहेंगे। जैसे नॉक आउट को किस चिन्ह से चिन्हित किया जाता है? तो के ओ, किसे? के ओ से चिन्हित किया जाता है। नेक्स्ट, अगर कोई खिलाड़ी रिंग के बाहर चला जाता है या गिर जाता है तो इस संबंध में निम्न में से क्या गलत है? तो दोस्तों यहाँ पे आपको चारों ऑप्शन पढ़ना पड़ेगा। ऑप्शन नंबर ए है कि वह तकनीकी नॉक आउट माना जाता है। बी है उसे 30 सेकेंड में पुनः रिंग में आना होगा होता है, ये भी सही है। सी है अगर वह 30 सेकेंड में रिंग में प्रवेश नहीं करता है तो उसे टाइम नॉक्ड आउट माना जाता है। ये तीनों ऑप्शन सही है दोस्तों। चौथा ऑप्शन देखते हैं, वह अगर रिंग में आने के लिए किसी की हेल्प ले सकता है तो वह अंदर रिंग में आने के लिए किसी की हेल्प ले सकता है। ये ऑप्शन रॉन्ग है, यानी ऑप्शन नंबर डी गलत हो जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पे आपको तीनों ऑप्शन पर ध्यान देना है। ऑप्शन नंबर डी गलत है, बट यहाँ पे देखना है कि अगर कोई खिलाड़ी रिंग के बाहर चला जाता है या गिर जाता है तो उस संबंध में वह क्या क्या कर सकता है, तो वह तकनीकी नॉकआउट माना जाता है उसको, और उसे तीस सेकेंड में पुनः रिंग में आना होता है। अगर वह तीस सेकेंड में रिंग में प्रवेश नहीं करता है तो उसे टाइम नॉक्ड आउट माना जाता है, ये कंडीशन होगा। नेक्स्ट है, अगर रेफरी खिलाड़ी को वार्निंग देता है तो उसके कितने अंक काटे जाते हैं? रेफरी खिलाड़ी को वार्निंग देता है तो उसके एक पॉइंट काट लिया जाता है। नेक्स्ट है, अगर एक बाउट में किसी खिलाड़ी को तीसरी वार्निंग मिल रही हो तो निर्णय क्या होगा?
तो इस कंडीशन में निर्णय होगा डिस्क्वालीफाई, यानी अगर एक बाउट में किसी खिलाड़ी को तीसरी वार्निंग मिल रही है तो उससे डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। पहली वार्निंग में तो एक अंक काटा जाएगा और उसी तरह दो वार्निंग हो गया, तीसरी वार्निंग देना पड़ा तो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। नेक्स्ट है, अगर कोई खिलाड़ी अपने प्रतिद्वंदी खिलाड़ी को कमर के नीचे प्रहार करता है और प्रतिद्वंदी खिलाड़ी कोई शिकायत नहीं करता तो निर्णय क्या होगा? तो इसमें निर्णय क्या होगा दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, ए एंड बी दोनों, यानी रेफरी फाउल देगा और बाउट चलती रहेगी। नेक्स्ट है, अगर एक खिलाड़ी प्रतिद्वंदी खिलाड़ी को लो ब्लो करता है तो रेफरी के सामने कौन से दो निर्णय लेने के विकल्प होंगे? अगर प्रतिद्वंदी खिलाड़ी चोट की शिकायत करता है तो, तो इसमें क्या निर्णय होगा? डिस्क्वालीफाई या आठ काउंट किया जाएगा। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट है दोस्तों कि बाउट खत्म हो जाने के पश्चात अगर रेफरी को खिलाड़ी के हाथ पर बंधे हुए बैंडेज में या पट्टी में कोई गड़बड़ी दिखाई देती है तो निर्णय क्या होगा? तो निर्णय होगा दोस्तों उस खिलाड़ी को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर कोई खिलाड़ी नॉक डाउन हो जाए और रेफरी की गिनती शुरू होते ही या रेफरी के आठवीं गिनती होने से पहले ही खिलाड़ी पुनः तैयार हो जाए तो रेफरी की स्थिति क्या होगी? तो रेफरी की स्थिति होगी आठ तक गिनती अवश्य गिनी जाएगी। नेक्स्ट है, अगर कोई खिलाड़ी नॉक डाउन हो जाए और रेफरी के गिनती गिनने के दौरान राउंड का समय समाप्त हो जाए तो निर्णय क्या होगा? तो इस कंडीशन में क्या निर्णय होगा? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, आठ से दस तक गिनती गिनी जाएगी। ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि आपको समझ में आया होगा ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए दोस्तों, और डेली बेसिस से बने रहिए ऐसे ही MCQs के लिए। जो ही आपका स्पोर्ट्स रिलेटेड MCQs खत्म होगा उसके बाद प्रीवियस ईयर में आए हुए सभी क्वेश्चन सेट का मैं स्टेप बाय स्टेप प्रैक्टिस कराऊंगी, तो जुड़े रहिए मेरे चैनल पे डेली बेसिस पे। तो फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।